इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Amtas 2.5 tablet calcium channel blockers के नाम से जानी जाने वाली दवाओं की एक श्रेणी से संबंध रखता है। इसका उपयोग उच्च रक्तचाप यानी कि उच्च रक्तचाप के इलाज और एंजाइना यानी कि दिल से संबंधित सीने में दर्द को रोकने के लिए किया जाता है। यह रक्तचाप को कम करता है और हृदय के कार्यभार को कम करता है, जिससे दिल के दौरे और स्ट्रोक को रोकने में मदद मिलती है। Amtas 2.5 Tablet अकेले या अन्य दवाओं के साथ निर्धारित किया जा सकता है। खुराक इस बात पर निर्भर करता है कि आप इसे किस लिए ले रहे हैं और आपकी स्थिति की गंभीरता क्या है। आप इसे दिन के किसी भी समय, भोजन के साथ या बिना ले सकते हैं, लेकिन हर दिन लगभग एक ही समय पर इसे लेना सबसे अच्छा है। आपको यह दवा तब तक लेनी चाहिए जब तक यह आपके लिए निर्धारित है। यदि आप अच्छा महसूस करते हैं तब भी इस दवा को अपने आप बंद न करें, क्योंकि उच्च रक्तचाप के अक्सर कोई लक्षण नहीं होते हैं। यदि आप इसे लेना बंद कर देते हैं तो आपकी स्थिति और खराब हो सकती है। नियमित व्यायाम के साथ खुद को सक्रिय रखना, अपने वजन को नियंत्रित करना और स्वस्थ आहार खाने से भी आपके रक्तचाप को नियंत्रित करने में मदद मिलेगी। सबसे आम दुष्प्रभावों में सिरदर्द, थकान, मतली, पेट में दर्द और नींद न आना शामिल हैं। अपने चिकित्सक से परामर्श करें यदि इनमें से कोई भी दुष्प्रभाव आपको परेशान करता है या दूर नहीं होता है। वे दुष्प्रभावों को रोकने या कम करने के तरीके सुझा सकते हैं। इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपको लीवर, हृदय या गुर्दे की कोई समस्या है। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। आपको अपने डॉक्टर को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में भी बताना होगा जो आप ले रहे हैं, विशेष रूप से वे जो उच्च रक्तचाप या हृदय की स्थिति का इलाज करने के लिए उपयोग की जाती हैं। यह सुनिश्चित करने के लिए कि यह दवा ठीक से काम कर रही है, आपको नियमित रूप से अपने रक्तचाप की जांच करवानी चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।